राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कई बार कई लोगों का जो व्यवसाय है वो क्यों नहीं चलता। वो बहुत कोशिश करते हैं और व्यवसाय भी अपना बदल के देखते हैं, लेकिन उनका जो व्यापार है वो नहीं चल पाता। आखिर उनके व्यवसाय पर ताला लग जाता है। ऐसे क्या परेशानियां होती हैं कि वो बहुत कोशिश करते हैं लेकिन उनका काम नहीं चल पाता। पहले तो उन लोगों को कभी भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे भी व्यापार चलने में बाधा उत्पन्न होती है। और दूसरा, जब भी वो अपनी दुकान या ऑफिस में प्रवेश करें तो उन्हें हमेशा माथा टेक के फिर प्रवेश करना चाहिए। और कभी भी अपने घर में कलेश नहीं रखना चाहिए। घर की औरतों को कभी भी गालियां नहीं देनी चाहिए, बुरा भला नहीं बोलना चाहिए, चाहे वो माँ हो, बेटी हो, बहन हो या पत्नी हो। और कभी भी घर की औरतों को किसी चीज़ के लिए मना नहीं करना चाहिए। अगर उन्हें रुपए पैसे की ज़रूरत है तो वो आपके सिवाय और किससे मांग करेंगी। इसलिए खुद ही जब भी कहीं से पेमेंट आए तो थोड़े से पैसे घर की औरतों को अवश्य ही देने चाहिए ताकि वो अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरतें पूरी कर सकें। क्योंकि अगर घर की औरतें ही रोती रहेंगी तो हम कैसे सोच सकते हैं कि व्यापार चलेगा। क्योंकि जहाँ पर औरतें खुश होती हैं, स्त्रियाँ खुश रहती हैं, वहीं पर देवता निवास करते हैं, वहीं पर देवताओं का वास होता है और माँ लक्ष्मी भी उसी घर पर, उसी व्यवसाय पर कृपा करती हैं जहाँ से घर की महिलाओं को खुशी दी जाती है, उनकी हर ज़रूरत पूरी की जाती है। लेकिन उन्हें थोड़ी थोड़ी सी बात के लिए डांटा डप, डपटा जाता है तो फिर उस व्यापार का हम कैसे सोच सकते हैं कि वो फले फूलेगा। और अपने ऑफिस या दुकान या व्यवसाय जहां भी आप काम करते हैं वहां के बेंच कुर्सियां टूटी हुई नहीं रखनी चाहिए। कई लोग इन बातों की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, लेकिन ये जो टूटी हुई चीज़ें हैं ये अपने साथ नकारात्मकता लिए हुई होती हैं। और एक समय ऐसा होता है कि जब ये अपना पूरा जो जाल है नकारात्मकता का वो फैला देती हैं और फिर उस दुकान या व्यवसाय या ऑफिस में कस्टमर आने बंद हो जाते हैं।
और सारा सामान बिकने वाला वैसे का वैसा ही पड़ा रहता है। और अपनी दुकान में या जहाँ भी आप काम करते हैं, वहाँ पर साफ़ सफ़ाई अवश्य ही रखनी चाहिए। कई बार दुकानों में जो माल होता है, उस पर मिट्टी जमी होती है और दुकान में जाले लगे होते हैं और हम ये आशा करके बैठे होते हैं कि शाम तक हमारे बहुत ही ग्राहक आ जाएँगे, बहुत ज़्यादा काम चल जाएगा। तो ये जो गंदगी है, वो नेगेटिविटी फैलाती है और कभी भी लोग ऐसी गंदी जगहों से सामान लेना पसंद नहीं करते। इसलिए सबसे बड़ी बात यही है कि दुकान या जहाँ भी आपका ऑफिस है, वो साफ़ सुथरा होना चाहिए। अगर इतनी आर्थिक व्यवस्था आपकी ठीक नहीं है कि आप नया सामान लाकर रख सकें तो फिर जो पुराना है उसे ही ठीक करवा कर साफ़ सुथरा करके रख लेना चाहिए। दुकान में जो भी कुर्सियाँ या आपके ऑफिस में बेंच वगैरह पड़े हुए हैं, अगर वो नए नहीं ला सकते तो उन्हें ही ठीक करा के साफ़ सुथरा करके रखना चाहिए। और ये ये छोटी छोटी बातें हैं, इनका अवश्य ही ध्यान रखना चाहिए। और एक छोटा सा मंदिर अपना जहाँ आप काम करते हैं, वहाँ ज़रूर बनवाना चाहिए और वहाँ पर जोत अवश्य जलानी चाहिए। बस ऐसा ही नहीं कि बनवा कर ही रख देना चाहिए, वहाँ पर भगवान की पूजा अवश्य करनी चाहिए और अगर थोड़ा बहुत भोग लगा सकें, वो भी भगवान को अवश्य ही लगाना चाहिए। चाहे बाद में खुद ही उस भोग को आप खा सकते हैं। एक बार भगवान के आगे भोग अवश्य ही रखना चाहिए। हम भोग में कोई फल वगैरह भी रख सकते हैं, लेकिन भगवान के आगे जोत अवश्य जलानी चाहिए और भोग अवश्य ही लगाना चाहिए। इस तरह से हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी अपनी बेटी बहन के घर खाली हाथ कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इनका हमारे घर पर हक होता है। ये जब भी कुछ लेती हैं, अपने हक से लेती हैं, ये हमारे से कोई भीख या दया नहीं लेती। इसलिए अगर हम इनका हक देंगे तो माँ लक्ष्मी भी हमेशा हमारी जो जेब है वो भरी रखेगी। अगर हम जेब भरी होते हुए भी इनका हक इनको नहीं देंगे तो फिर उस जेब को खाली होते भी देर नहीं लगेगी। व्यापार तभी ठप हो जाते हैं जब हम किसी का हक उसे नहीं देते और बिना वजह ही अपनी घर की महिलाओं की आँखों में आँसू देते हैं। अगर हमारी वजह से हमारी घर की महिलाओं की आँखों में या बच्चों की आँखों में आँसू आते हैं तो इस बात को भगवान कभी भी माफ़ नहीं करता। फिर वो अपना जो लाठी है वो चला देता है। कहते हैं कि भगवान की लाठी में आवाज़ नहीं होती, लेकिन एक दिन वो अपना असर दिखाती है। इसलिए जिन जिन लोगों को हमारे से खुशी की उम्मीद है, उनकी झोली में हमेशा खुशियाँ ही डालनी चाहिए, आँसू नहीं डालने चाहिए। जो लोग ऐसा कर देते हैं, फिर वो खुद ही अपना किया भुगत लेते हैं, क्योंकि कहते हैं कि स्त्रियों की झोली और मर्द की जेब भगवान कभी भी खाली ना रखे। फिर जब वो खाली रखता है तो इसका मतलब है कि इसके पीछे हमारा ही कोई किया धरा है, जो हमें आज ये भोगना पड़ रहा है। इसलिए इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो अवश्य ही आपका व्यवसाय फले फूलेगा और आपकी जीवन में उन्नति होगी। जय माता दी।